Hello friends, welcome again. मैं हूं अर्पित और आज हम जिस बहुत ही इंटरेस्टिंग पोएम की समरी और criticalanalysis डिस्कस करेंगे वो है Thomas Gray की An Elegy Written in a Country Churchyard. तो आइए चलिए शुरू करते हैं। हमेशा की तरह हम शुरुआत करेंगे इस पोएम की समरी से। Gray's Elegy Written in a Country Churchyard present the omniscient speaker who talks to the reader. यानी कि ये पोएम जो है Elegy Written in Country Churchyard, ये प्रेजेंट करती है एक ऑमनिसेंट स्पीकर को। ऑमनिसेंट का मतलब होता है सर्वज्ञ, यानी जो सब कुछ जानता हो या सब कुछ देख सकता हो। तो एक ऐसा स्पीकर है और क्या कर रहा है वो, who talks to the reader, जो कि रीडर से बात कर रहा है। First he stand alone in the in a graveyard. तो सबसे पहले वो ग्रेवयार्ड में यानी कब्रिस्तान में अकेला ही खड़ा है, डीप इन थॉट, और वो विचारों में खोया हुआ है। While there he thinks about the dead people buried there. और जब वो वहाँ पर खड़ा है तो वो सोच रहा है उन लोगों के बारे में जो अभी यहाँ पर दफन किए गए हैं। The graveyard referred to here is the graveyard of the church in Stoke Poges, Buckinghamshire. तो यहाँ पर देखिए जिस ग्रेवयार्ड को जो है जहाँ खड़े होकर इन्होंने पोएम जो है कही है या ज-, जिसका यहाँ पर जो है उल्लेख किया गया है वो बकिंघमशायर का एक ग्रेवयार्ड है, वहाँ के चर्च का, तो उसी को यहाँ पर रेफर किया गया है। The speaker contemplates the end of human life throughout the poem. और स्पीकर जो है वो विचार कर रहा है, कंटेम्पलेट मतलब विचार करना, तो वो विचार कर रहा है या चिंतन कर रहा है किस चीज़ के बारे में, the end of human life throughout the poem, कि किस तरह से इंसान की ज़िंदगी का अंत होता है। He remarks on the inevitability of death. तो वो जो है यहाँ पर बता रहा है डेथ की इनएविटेबिलिटी के बारे में, मतलब इनएविटेबल मतलब जिसे टाला ना जा सके। तो ये कह रहा है कि डेथ एक ऐसी चीज़ है जिसे टाला नहीं जा सकता, that every individual has to face, और हर एक इंसान को इसका सामना करना होता है। Besides mourning the loss of someone, और किसी के लॉ मतलब किसी को खो देने के जो है मौन को, मौन मतलब होता है शोक करना, तो किसी को खो देने के शोक के साथ साथ the speaker in the elegy reminds the reader that all people will die one day. तो बजाय कि ये किसी व्यक्ति के जो है जाने का बहुत शोक मनाने के बजाय ये क्या कर रहा है, ये रीडर को बता रहा है कि भाई सभी को एक दिन जाना है, एक दिन तुम भी जाओगे, एक दिन हम भी जाएंगे।
Death is an unavoidable and natural thing in everyone's life, यानी कि हम सभी की ज़िंदगी में डेथ एक अनअवॉइडेबल थिंग है, यानी जिसे अवॉइड नहीं किया जा सकता, इसे होना ही है, और ये नेचुरल थिंग है, यानी कि ये सबके साथ होती है, प्राकृतिक चीज़ है, डेथ को अवॉइड नहीं किया जा सकता। When one dies today, जब आज कोई मरता है, tomorrow a stranger will see the person's tombstone, तभी जो है कल कोई स्ट्रेंजर जो है किसी व्यक्ति का टॉम्बस्टोन यानी कब्र का पत्थर देखता है। टूम मतलब होता है कब्र, और उस पर जो पत्थर लगा होता है उसे कहते हैं tombstone. Out of curiosity he will ask about the person buried there to a villager. तो जब कोई व्यक्ति देखता है किसी के टूमस्टोन को, तो क्यूरियोसिटी यानी उत्सुकता की वजह से वो किसी व्यक्ति से पूछता है उस आदमी के बारे में जो वहाँ पर दफन है, यानी कोई गांव का दूसरा व्यक्ति होगा जो, अ, मान लीजिए खड़ा हो आसपास हो, तो क्यूरियोसिटी की वजह से, उत्सुकता की वजह से वो आदमी विलेजर से पूछेगा कि भाई ये ज-, जो दफन है यहाँ पर ये कौन है, इनके बारे में आप कुछ जानते हैं? The villager will reply that he knew the man. तो विलेजर क्या करेगा भाई, गांव में सभी लोग एक दूसरे को जानते हैं और जिस समय पोएम लिखी गई थी तब तो जानते ही थे, तो विलेजर जो है क्या कहेगा कि हाँ मैं जो है इस आदमी को जानता हूँ। Sometimes he will also remark that he had stopped seeing the man one day. और हो सकता है कि कभी जो है वो विलेजर ये भी कहे कि मैं जो है इस आदमी को देखने के लिए एक दिन रुका था, and then there was the tombstone, और आज क्या है, आज यहाँ पर टूमस्टोन था। ठीक है, तो मतलब कि मैं इसे जानता हूँ, इससे परिचित हूँ और आज ये आदमी यहाँ पर कब्र में है अपनी। इन the poem, यानी कि इस पोएम में ग्रे the poet himself, यानी कि Thomas Gray जो पोएट हैं वो खुद ही writes the epitaph of his own. देखिए एपिथैट का मतलब होता है कि जब किसी की डेथ होती है उसकी कब्र पर जो पत्थर लगा होता है तो उस पर उस इंसान के बारे में कुछ लिखा होता है कि जैसे, अ, जॉन कीट्स के कब्र पे लिखा है कि जो है, अ, here who lies whose name written on water. ठीक, तो ये एपिथैट है। उन्होंने कहा था कि यहाँ पर मेरे जो है, अ, टूमस्टोन पर सिर्फ यही लिखा होना चाहिए, तो इसी को बोलते हैं एपिथैट। तो जो है यहाँ पर ये क्या कर रहे हैं, ग्रे जो हैं वो अपने खुद के एपिथैट को लिख रहे हैं कि क्या चीज़ें जो है वहाँ पर हैं, अपने बारे में बता रहे हैं। He says that his life is full of sadness and depression. और वो क्या कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि उनकी लाइफ जो है वो सैडनेस और डिप्रेशन यानी दुख और डिप्रेशन से भरी हुई है। However he feels proud of his knowledge, जबकि उन्हें अपनी नॉलेज पर गर्व है।
He calls it incomparable और उनका कहना है कि उनकी नॉलेज जो है वो इनकम्पेरेबल है, यानी इसकी किसी से भी तुलना नहीं की जा सकती। इन एडिशन टू this, और इसके बाद वो और भी जोड़ रहे हैं, क्या जोड़ रहे हैं? He says that no one is perfect in the world. उनका कहना है कि इस दुनिया में कोई भी परफेक्ट नहीं है। So he asked the reader not to जज anyone in the graveyard. इसीलिए वो रीडर से कह रहे हैं कि किसी को भी ग्रेवयार्ड में यानी कब्रिस्तान में जज नहीं करना चाहिए। वहाँ पर जितने भी लोग दफन हैं तो उन्हें हमें जज नहीं करना चाहिए। Each and every soul is different, हर व्यक्ति, हर आत्मा जो है डिफरेंट है एक दूसरे से। And takes rest for eternity in the graveyard, और जो है वो अनंत काल के लिए यहाँ पर ग्रेवयार्ड में रेस्ट कर रही है। इन कंक्लूजन, तो अब पोएम का कंक्लूजन है, इसमें क्या कह रहे हैं? The poet through the speaker, poet जो है वो स्पीकर के through ends the elegy, elegy को ख़त्म कर रहा है बाय सेइंग that, ये कहते हुए, is an inevitable event in this world, यानी कि डेथ जो है ये कहते हुए कि that death is an inevitable event in this world, यानी इस दुनिया में डेथ एक ऐसी घटना है जिसे टाला नहीं जा सकता, ये आनी ही आनी है। Also he says that man's effort and his struggles, इसके अलावा वो ये भी कहते हैं कि इंसान की जो एफर्ट है यानी उनके जो प्रयास हैं और जो उसके स्ट्रगल्स हैं यानी जो उसके संघर्ष हैं, टू सक्सीड इन लाइफ, किस चीज़ के लिए, जीवन में सफल होने के लिए, comes to and end in death, वो कहाँ कब खत्म हो जाते हैं? डेथ के साथ। कहने का मतलब ये है कि इंसान के जितने भी एफर्ट हैं, जितने भी स्ट्रगल हैं इस लाइफ में सफल होने के लिए, वो डेथ के साथ ही ख़त्म हो जाते हैं। दस, तो इस तरह से डेथ कंक्यूल्स मैन, यानी कि मौत जो है वो इंसान को जीत लेती है, रिगार्डलेस ऑफ his success और फेलियर, फिर चाहे वो जितना भी जो है सफल हो या फिर असफल हो, in his endeavours during his life, अपने संघर्षों में इस जीवन के दौरान। तो आप चाहे जितने भी इस दुनिया में सफल हों, चाहे जितने भी असफल हों, आखिरकार मौत हमें जीत लेती है। तो ये थी इस पोएम की समरी। अब हम इसका criticalanalysis डिस्कस करेंगे और शुरुआत करेंगे इसकी थीम से। Elegy written in a country churchyard is Thomas Gray's most famous poem. ये इनकी मोस्ट फेमस पोएम है Thomas Gray की, फर्स्ट पब्लिश्ड इन 1751, और ये पहली बार कब पब्लिश हुई थी? 1751 में। The main idea of elegy written in country churchyard is simple one. इसका जो है जो मेन आइडिया है वो बहुत ही सिंपल है, और क्या है वो आइडिया? एवरीबडी डाइज, यानी कि हर व्यक्ति, हर कोई मर जाता है। He thinks about many kinds of lives.
The death cuts short. फिर वो कई मतलब बहुत तरीके के जीवन के बारे में सोचते हैं जिन्हें कि डेथ ने ख़त्म कर दिया। Emphasize the fact no amount of wealth, power और fame can save people from death. तो इस तरह से वो इस फैक्ट पर जोर देते हैं कि आपके पास चाहे जितनी भी वेल्थ हो यानी संपत्ति हो, चाहे कितना भी पावर हो और चाहे आप कितने भी फेमस हों, लेकिन ये सब कुछ आपको डेथ से नहीं बचा सकता। At the heart of the poem, यानी कि इस पोएम के हार्ट में, इसके हृदय में, then is the blunt fact. तो उसके हृदय में एक ब्लंट फैक्ट है, और क्या है वो blunt fact? That death comes for everyone, कि मौत जो है वो हर किसी के लिए आती है। The rich, the poor and the speaker himself, यानी कि अमीर के लिए भी, गरीब के लिए भी, और जो स्पीकर है इस पोएम का उसके लिए भी डेथ ज़रूर आएगी। अब इसकी हम फॉर्म देख लेते हैं। Elegy written in the country churchyard is written in rhymed quatrain. तो इस पोएम को राइम्ड क्वाट्रेन में लिया गया है। देखिए क्वाट्रेन का मतलब होता है फोर लाइन का स्टैंजा, और अगर वो राइम्ड है तो इसका मतलब है कि उसकी सभी लाइनें आपस में राइम कर रही हैं और फोर लाइन स्टैंजास। तो यही लिखा भी है कि राइम क्वाट्रेन और फोर लाइन स्टैंजा, यानी फोर लाइन का स्टैंजा है जो कि राइम कर रहा है। These stanzas are self contained, every fourth line is end stopped. तो ये जो, अ, राइम्ड स्टैंजा हैं ये सेल्फ कंटेन्ड हैं और हर चौथी लाइन जो होती है वो एंड स्टॉप होती है, यानी राइम के साथ खत्म हो जाती है। As a result the poem proceeds in a very clear, simple and readable manner. और यही वजह है कि ये पोएम जो है बहुत ही क्लियर, सिंपल और रीडेबल तरीके से जो है आगे बढ़ती है। अब हम इसके मीटर को देख लेते हैं। The poem employs a steady fluid iambic pentameter, यानी कि ये पोएम जो है आयम्बिक पेंटामीटर में लिखी गई है। Meaning each line has five feet in a daddum rhythm. इसका मतलब ये है कि हर लाइन जो है उसमें फाइव फीट हैं और उनका रिदम कैसा है, डेडम रिदम का है। देखिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप ज़रूर ये मीटर वाला और स्ट्रेस अनस्ट्रेस सिलेबल वाला वीडियो ज़रूर देख लीजिए, तभी आपको जो है मीटर और सिलेबल ये सब समझ आएगा। राइम स्कीम का वीडियो भी ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि ये रटने वाली चीज़ नहीं है। जब तक आप इसको समझेंगे नहीं तब तक जो है, अ, आपको बहुत इसको अच्छे तरीके से समझ पढ़ने में मज़ा नहीं आएगा। ठीक, तो आप वो वीडियो ज़रूर देख लीजिए, रिदम देख लीजिए, सॉरी रिदम तो चाहे जाने भी दीजिए, लेकिन मीटर, राइम स्कीम और सेलेबल ये तीन आप ज़रूर देख लें, क्योंकि हर पोएम में इसका जिक्र आ रहा है। ठीक, और अलग से पोएम में इसको पढ़ाने में वीडियो आपका पोएम वाला ख़राब हो जाएगा, तो आप उसे एक बार ज़रूर जाके देख लें। ठीक है, चलिए आइए आगे बढ़ते हैं।
The first line is a classic example of this meter. तो देखिए इस पोएम की जो पहली ही लाइन है वो क्लासिक एग्जाम्पल है आयम्बिक पेंटामीटर का। देखिए यहाँ पर जो पोएम लिखी है तो आप देखेंगे कि शब्द कुछ हैं जो बोल्ड लेटर में लिखे हैं और यहाँ पर एक ही शब्द को तोड़ भी दिया गया है, जैसे कर्फ्यू। तो कर्फ्यू के दो पार्ट हैं, कर अलग फ्यू अलग, ठीक। तो जो स्ट्रेस सेलेबल है यानी जिस पर ज़्यादा जोर दिया है वो बोल्ड लेटर्स में लिखा है और जो अनस्ट्रेस्ड है वो बोल्ड में नहीं है। तो देखिए इस लाइन को, the curfew tolls the knell of parting day, ठीक। तो ये आयम्बिक पेंटामीटर का एग्जाम्पल है, क्योंकि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर वन टू थ्री फोर और फाइव पार्ट में जो है ये लाइन है और हर जगह पर दो सेलेबल हैं, पहला वाला अनस्ट्रेस्ड है और दूसरा वाला स्ट्रेस्ड है जो कि बोल्ड लेटर में लिखा गया है, ठीक। तो इसी को बोलते हैं आयम्बिक पेंटामीटर। आइए अब हम इसकी राइम स्कीम देख लेते हैं। राइम स्कीम्स की क्या है? Each stanza in elegy written in a country churchyard follow the rhyme scheme A B A B, यानी कि हर एक स्टैंजा आप जानते हैं कि ये क्वार्टरेन है यानी फोर लाइन का स्टैंजा है और ये किस राइम स्कीम को फॉलो करता है? ए बी ए बी। इसका मतलब ये है कि पहली और तीसरी लाइन और दूसरी और चौथी लाइन एक दूसरे से राइम कर रही हैं। This is a simple intuitive rhyme scheme. ये एक सिंपल और इंट्यूटिव राइम स्कीम है and it rings out clearly and readably throughout the poem. और ये पूरी ही पोएम में बिल्कुल क्लियर है और रीडेबल है, बहुत ही अच्छा सिंपल साउंड करती है। तो यही चीज़ इस पोएम को बहुत ही ख़ास बनाती है। तो दोस्तों ये थी elegy written in a country churchyard. अगर।